जय हिंद दोस्तों, मैं Dr Rajeev यादव, आपका अपना शिशु रोग विशेषज्ञ। आज मैं आपको बताऊंगा चूँकि गर्मियां आ रही हैं, बच्चों का ख्याल कैसे रखें इस बारे में। और इस मौसम में क्या होता है, सर्द गर्म होने की संभावना और वायरल फीवर की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप ऐसे समय में बच्चों का ध्यान किस तरह से रखें, तो लीजिए मैं आपको कुछ टिप्स बताता हूँ कि सबसे पहले तो देखिए, वातावरण में होने वाले परिवर्तन के साथ अपने रूम का जो टेम्परेचर है उसको आप मॉनिटर करते रहिए। कमरे का टेम्परेचर 28 से 30 के बीच होना चाहिए, मतलब ना तो बहुत ज़्यादा ठंडा ना तो बहुत ज़्यादा गर्म। और बच्चों को एडिक्वेट क्लोथिंग्स पहनाइए। मान लीजिए अगर शाम के समय ठंड बढ़ रही है मौसम में तो थोड़ा कपड़े पहना दीजिए, एक, एक दो लेयर कपड़े पहना दीजिए। जैसे मान लीजिए बच्चे ने पहना है टी शर्ट, तो उसके ऊपर से एक आप एक और कपड़ा पहना सकते हैं। और रात के समय मान लीजिए 3-4 बजे अगर ठंड लग रही है बच्चे को तो एक स्वेटर बगल में रखिए। और जैसे दिन के समय धूप निकलती है और बच्चा खेलने निकलता है तो क्या कीजिए, उसके जो, अ, वो भाग जिनमें ज़्यादा पसीना आता है वहाँ पे आप पाउडर लगा दें। नाइसिल का पाउडर आता है, बोरोप्लस प्रिकी हीट पाउडर भी आता है और हिमालय का भी पाउडर आता है। आप जो, अ, कोई सा भी इनमें से पाउडर चूज़ कर सकते हैं, सभी अच्छे हैं। और इनको आर्म पिट पे लगाए, जो ज़्यादा पसीने वाला एरिया होता है यहाँ पे, और यहाँ पे पट्टे के पास, मतलब जो ग्रॉइन रीजन होता है, चड्डी वाला जो रीजन होता है वहाँ पे लगा दें, पिछवाड़े में लगा दें जहाँ पसीना आता है बच्चों को ज़्यादा। और, अ, ये एल्बो के जो ये होते हैं ना, यहाँ पे जैसे क्यूबिटल फोसा, ये क्यूबिटल फोसा, यहाँ पे बहुत पसीना होता है। इसलिए आपने देखा होगा कुछ बच्चे ऐसे ऐसे रगड़ते रहते हैं, खूब सारा मैल निकालते रहते हैं, फिर उसके बाद वो लाल हो जाता है वहाँ पे, इधर उधर भी, ठीक है। तो इन एरियो में भी, इन, इन जो क्षेत्रों में भी आप पाउडर लगा सकते हैं। साथ में सेम जो पीछे आपका जो पैर है, पैर में भी इस तरफ वाला जो पोर्शन होता है, पीछे की तरफ वाला पोर्शन, उसमें भी पाउडर लगाएं। और बच्चों को एडिक्वेटली हाइड्रेट रखें, बच्चों को, अ, जूस वगैरह देते रहें, नारियल का जूस, संतरे का जूस, नींबू का रस वगैरह देते रहें। रसना भी दे सकते हैं आप, रसना बहुत फेवरेट था हमारे ज़माने में, हमारे ज़माने के बच्चों में, तो ये आप कर सकते हैं। और बाकी ध्यान दीजिए कि बाहर, बच्चा बाहर का भी, बाहर का कोई चीज़ ना खाए, मतलब बाहर की जैसे कि, अ, चीज़ें, बिकॉज इस मौसम में क्या होता है ना, अ, जो हमारी जो पाइपलाइन होती है ना, तो पाइपलाइन क्या रहता है, गर्मियों क-, जो मौसम, जो ठंड, ठंड के मौसम रहते हैं ना, उसमें पाइपलाइन में बहुत सारे ना क-, कुछ कचड़े जमे होते हैं। तो जैसे ही गर्मी आती है, बरसात आती है, तो क्या होता है ना, वो पाइपलाइन में प्रसार होता है। और क्या होता है, बारिश का पानी जब उसमें मिलता है तो फिर उसके बाद क्या करता है, जो दीवारों में जमा हुआ जो रहता है आयरन, कचड़ा, ये सब, वो सबको लेके चला जाता है। फिर ये क्या होता है, ये उन टंकियों में जाके स्टोर होता है जहाँ से हमको पानी की सप्लाई होती है। तो ऐसे में पानी दूषित हो जाता है। तो इसलिए क्या करें, जब मौसम में बदलाव हो, अचानक से गर्मी बढ़े या ठंड बढ़े या सर्दी बढ़े, तो क्या कीजिए, पानी को थोड़ा गर्म करके थोड़े दिन तक लीजिए, जिससे आप वायरल फीवर से बच सकते हैं। और बाहर की चीज़ें ना खाएं, जैसे मैगी, चाउमीन वगैरह, फास्ट फूड वगैरह, इनका सेवन कम से कम करें। घर में बना हुआ खाना ही ताज़ा खाना खाएं। और साथ में एंटीऑक्सीडेंट लेते रहें, जैसे कि बच्चों में अगर बोले तो आप ले सकते हैं सिरप ऑस्टोपॉलीबियन ले सकते हैं, सिरप वी सिनरिल ले सकते हैं और सिरप पॉलीबियन ले सकते हैं। तो जैसे अगर पाँच साल से छोटा बच्चा है, जैसे दो साल से पाँच साल तक का बच्चा है, तो उसमें आप ऑस्टोपॉलीबियन दे सकते हैं। दो साल से पाँच साल के बच्चे में ऑस्टोपॉलीबियन की डोज होगी ढाई एम एल सुबह शाम। पाँच से दस साल का अगर बच्चा है तो उसमें पाँच पाँच एम एल सुबह शाम, और दस से पंद्रह साल का बच्चा है तो उसमें साढ़े सात एम एल सुबह शाम सिर्फ ऑस्टोपॉलीबियन ये दे सकते हैं आप। और अगर बच्चे की डीवर्मिंग नहीं हुई है और बच्चा बहुत खुजला रहा है, पिछवाड़े के रास्ते में बहुत खुजली कर रहा है, ठीक से खाना वाना नहीं खा रहा है, चिड़चिड़ा सा हो गया है, तो आप उसे सिरप बैंडी प्लस आता है वो दे सकते हैं। इसकी मात्रा है टेन एम एल एच एस, मतलब टेन एम एल रात में तीन कंसेक्यूटिव नाइट्स के लिए, मतलब आज रात, कल रात, परसों रात, ऐसे करके। और देने के पहले ये ध्यान रखें कि आप उसे अच्छी तरह से शेक कर लें, ठीक है दोस्तों। क्योंकि क्या होता है, अगर हम उसे अच्छी तरह से शेक ना करें उस सिरप को, तो जो दवाई दवाई जो रहती है ना वो नीचे दबी रहती है और ऊपर पानी रहता है, तो हम ऐसे करके जो पिला देते हैं वो पानी जाता है। फिर बोलते हैं कि सब कीड़े तो निकले नहीं, तो कीड़े कब निकलेंगे? जब हम अच्छी तरह से उसको शेक करेंगे। तो दोस्तों आशा है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो रही होगी। ऐसी ही और जानकारी लेकर मैं आपके सामने उपस्थित होता रहूँगा। तो इसी तरह मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आपने अभी तक मेरा साथ दिया है और मैं चाहूँगा कि ये सफ़र और लंबा खींचे। तो ऐसी ही जानकारियाँ अपने दोस्तों में भी फैलाते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।